नमस्कार and welcome you all to Study IQ. मैं हूं prashant dhawan। देखिए, Israel में आज के समय लोगों में बहुत ज़्यादा गुस्सा है, आक्रोश है और दुनिया भी बहुत ज़्यादा Shocked है कि हो क्या गया। यहाँ पर आप देख पाओगे, चाहे एंथनी अल्बनीसी ऑस्ट्रेलिया के, फ्रांस के इमैनुअल मैक्रों, जो बाइडन, सब लोग आज के समय ट्वीट कर रहे हैं कि हम बिल्कुल Shocked हैं, वी आर Shocked कि gaza में hamas ने छह Hostages मार दिए Israel के। और याद रखिएगा, इन्हीं Hostages की वजह से hamas Israel के बीच में जो ये जंग है ये पिछले कई महीनों से चलती आ रही है। इधर आप देख पाओगे जो बाइडन ने भी यहाँ पर लिखा है इसके बारे में कि ये ट्रैजिक है, जो हुआ है ये बहुत ज़्यादा गलत है। मैं और मेरी बीवी जिल, हम दोनों हार्ट ब्रोकन हैं by the news of the death. India बिल्कुल चुप है, हम लोग इस News पर बिल्कुल भी कोई भी कमेंट नहीं कर रहे, क्योंकि इंडियन पर्सपेक्टिव से आप अगर देखो, अगर हमारे पीएम कहते हैं कि देखिए जो Hostages को मारा गया, hamas के लोगों ने जो Israel के बंधक बना रखे हैं उनको जो मार दिया है, अगर ये गलत है तो Israel कर रहा है gaza में जो बॉम्बिंग कर रहा है, जो काफ़ी सिविलियंस मारे गए हैं, क्या वो गलत नहीं है? तो हम लोग अभी के लिए इस कंट्रोवर्सी से काफ़ी हद तक दूर हैं, मगर बाकी सब वेस्टर्न लीडर्स इस वक्त Israel को कंप्लीट सपोर्ट दे रहे हैं, क्योंकि Israel में देखिए आज के समय ना तख्ता पलट भी हो सकता है। लोग जो है Israel के वो इतने ज़रा गुस्सा है, बेंजामिन netanyahu को लेकर इतना गुस्सा है। लोग कह रहे हैं कि एक काम करो, या तो कंप्लीटली hamas को डिस्ट्रॉय कर दो, या तो उनके साथ कुछ एग्रीमेंट करके सीज फायर करके जो हमारे Hostages हैं इन्हें वापस लेके आओ। और अगर आप सोच रहे हो अभी भी Israel के जो Hostages हैं ये hamas के पास हैं, जी हाँ, hamas ने अभी भी Israel के 101 लोगों को बंदी बना रखा है। और Israel में जो प्रोटेस्ट हुए हैं वो इसी बात को लेकर हो रहे हैं कि अब तो देखो छह जो Hostages थे इनको मार डाला गया है, सौ के आसपास जो बचे हैं हमारे लोग उनको वापस कैसे हम लेके आए सेफली। अगर कल को News आ जाती है कि hamas ने पैनिक में आकर जो बाकी Hostages हैं उनको भी मार डाला, तो Israel के लोग वो शौक कैसे बर्दाश्त करेंगे। और अगर यहाँ पे आपका सवाल ये है कि अभी भी सौ से ऊपर इजरायली लोगों को hamas ने पकड़ रखा है, बंदी बना रखा है, मगर ये हुआ कैसे, ये सब स्टार्ट कैसे हुआ? ये सब कुछ स्टार्ट हुआ था सात अक्टूबर को। यही वो डेट है जब hamas लेड बहुत सारे ग्रुप्स ने Israel के अंदर घुसकर बड़े स्केल पे अटैक किया था। और अनफॉर्चुनेटली जब ये अटैक हो रहा था ना, तो Israel की इस लोकेशन पे एक म्यूजिकल फेस्टिवल भी हो रहा था, जहां पर हजारों लोग, कई इजरायली, कई फॉरेन नेशनल्स ये सब कर रहे थे पार्टिसिपेट। अचानक से वहां पर hamas के आतंकवादी आते हैं और कई सिविलियंस को ओपनली मार दिया जाता है। इजरायली गवर्नमेंट के हिसाब से सात अक्टूबर को ग्यारह सौ से ऊपर सिविलियंस को मारा गया था बाय hamas. और आपने देखा होगा दुनिया भर की कंट्रीज, चाहे इंडिया हो, यूएस हो, वेरियस कंट्रीज ने सात अक्टूबर के इंसिडेंट की निंदा करी है।
ना कई सिविलियंस को मारा गया और उसके बाद hamas ने ना बहुत सारे इजरायली सिविलियंस, कुछ अमेरिकन्स को भी Hostages बनाकर वापस रख लिया gaza में, क्योंकि उनको पता था कि अब देखो Israel की रिटेलिएशन आएगी, Israel अब बड़े स्केल पर gaza पे अटैक करेगा और Israel से नेगोशिएट करने के लिए, बातचीत करने के लिए क्या तुम्हारा अटैक रुक जाना चाहिए, अब सीज फायर कर लो, ये जो Hostages हैं ये hamas ने अपने पास रखे हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पर यही है, netanyahu के सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि क्या ये एक कंप्लीट ऑल आउट अटैक कर दे gaza पर अपने जो Hostages हैं इनको बचाने के लिए, या फिर कुछ और करें। क्योंकि देखो hamas काफी बार ये भी कहता है कि कई Hostages जो Israel के मारे गए हैं gaza में, ये Israel ने एक्सीडेंटली खुद ही मार दिए हैं बॉम्बिंग करके। हालांकि Israel कहता है कि hamas इन Hostages को मारता है फिर इनकी बॉडी फेंक देता है। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है किसी को पता नहीं। बीच बीच में आपने देखा होगा कुछ Hostages हैं जो बच भी गए, जिन्हें छोड़ भी दिया गया, वो Israel वापस लौट गए, अपनी फैमिली से मिले, मगर कुछ Hostages हैं जो बच नहीं पाए। फॉर एग्जाम्पल ये जो छह लोग हैं इनकी बॉडी हाल ही में रफा में मिली है। रफा आप सबको पता है gaza के साउथ का इलाका है। वहां पर जो टनल है, जो अंडरग्राउंड टनल है, वहां पर Israel की सिक्योरिटी फोर्सेस को इन छह लोगों की बॉडी मिली और कंफर्म हो गया कि हाँ ये बिल्कुल Israel के नागरिक हैं और hamas के लोगों ने इनको मार के इनकी बॉडी यहाँ पर फेंक दी थी। और उसके बाद से ही हम देख रहे हैं कि world लीडर्स ने इस कायरतापूर्ण हरकत की निंदा करी है कि Hostages को इस तरीके से मारना ये बहुत ज़्यादा गलत है। ना आप अगर netanyahu के पर्सपेक्टिव से देखो तो इनकी जनता गुस्सा है, इनकी जनता कह रही है कि ना netanyahu से सात अक्टूबर का अटैक रुका और अभी भी कई महीनों बाद भी ना सौ से ऊपर Hostages hamas ने पकड़ रखे हैं Israel के, तो हम कुछ सोल्यूशन नहीं निकाल पा रहे। Israel की जनता ये भी कह रही है कि अभी के लिए for the time being Hamas से बातचीत कर लो, अपने लोग वापस बुला लो, बाद में अगर जो भी ऑपरेशन कैरी आउट करना है कर लेना, बट ऑब्वियसली ये बात hamas भी समझता है। तो इसलिए देखिए सीज फायर को लेकर नेगोशिएशंस, बातचीत बहुत ही मुश्किल तरीके से आगे बढ़ पा रही है। और अब देखिए लगता है कि सीज फायर नहीं हो पाएगा। आपने एक बात नोट करी होगी, जो बाइडन बार बार ये कह रहे थे कि मैं सीज फायर करवा दूंगा, सीज फायर हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा उसके बाद, बट जो इंसिडेंट रिसेंटली हुआ है उसके बाद लगता नहीं है कि Israel के लोग ही सीज फायर होने देंगे। क्योंकि अब देखो प्रॉब्लम यही आती है, Israel की सरकार भरोसा किसका करेगी? जो आतंकवादी संगठन, इनके हिसाब से जो आतंकवादी संगठन Hostages को मार के उनकी बॉडी टनल्स में फेंक देता है, उनके साथ कैसे नेगोशिएट करोगे आप, कैसे आप बातचीत करोगे? तो सिचुएशन देखिए अभी बहुत कॉम्प्लेक्स है। netanyahu ने अभी ये कहा है कि Israel एक बड़ा एक्शन लेने वाला है। होगा इसके रिस्पॉन्स में क्या कि Israel अंधी बॉम्बिंग स्टार्ट कर देगा gaza की, जिससे gaza में कई और इनोसेंट लोग हैं जिनका परहैप्स कोई रिलेशन नहीं है इन Hostages के मर्डर से, वो भी अनफॉर्चुनेटली मारे जाएंगे। और यही देखिए ट्रेजेडी है Israel Hamas war की कि बहुत सारे इनोसेंट लोग मारे गए हैं जिनका कुछ कसूर भी नहीं था, Israel की साइड से भी और gaza से भी। और अभी देखिए क्वेश्चन ये है कि क्या Israel gaza में जो पोलियो वैक्सीनेशन ड्राइव है ये चलने देगा? देखो gaza में डिस्ट्रक्शन इस लेवल की हुई है कि हॉस्पिटल्स, मेडिकल फैसिलिटीज ये भी काफ़ी जगह बची है नहीं, तो बीमारियां भी बहुत तेजी से यहाँ पर फैल रही है। और रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ के अंडर एक वैक्सीनेशन ड्राइव स्टार्ट किया गया था gaza में, जिससे gaza के जो बच्चे हैं उनको पोलियो वैक्सीन दी गई थी, क्योंकि कई सालों बाद, 25 सालों में पहली बार gaza में पोलियो का केस पाया गया था। और डर यह है कि सिंस यहाँ पर वैक्सीनेशन बच्चों को मिल नहीं रही, लार्ज स्केल पोलियो आउटब्रेक ना हो जाए, क्योंकि लोग देखिए जो शौच है ये भी काफ़ी जगह खुले में कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर ना के बराबर बचा हुआ है। ऐसी सिचुएशन में बीमारियां बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से फैलती है। तो अब देखना होगा कि Israel रिएक्ट कैसे करता है। क्या ये जो वैक्सीनेशन ड्राइव है ये शांतिपूर्ण तरीके से चलता है या फिर Israel कहीं ना कहीं बॉम्बिंग स्टार्ट कर देता है। तो इस टॉपिक से रिलेटेड देखिए अभी बहुत सी डेवलपमेंट्स होनी बाकी है। जो 100 Hostages हैं जब तक Israel को वापस मिलते नहीं हैं ये सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स रहेगी। कुछ अपडेट्स आती हैं तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। और फाइनली यहाँ पे आपसे मैं एक सवाल पूछूंगा। देखिए हाल ही में वो कौन सा बड़ा देश है जिसने ये अनाउंस किया है कि ये कंट्री अपना जो न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन है ये चेंज कर देगा? ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट है कि ये कंट्री ओपनली अपनी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन चेंज करके बड़े बदलाव करेगा अपने न्यूक्लियर आर्सेनल में। बताइए कि कौन सा देश ये करने वाला है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, चाइना, पाकिस्तान, रशिया या फिर इंडिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, Study IQ के सभी कोर्सेज पे आपको एक प्राइस हाइक दिखेगा। जी हाँ, प्राइसेस बढ़ जाएंगे 3 September के बाद से। ये डेट याद रखिएगा, आफ्टर 3rd ऑफ September सभी कोर्सेज पे एक माइल्ड प्राइस हाइक आपको मिलेगी। तो उससे पहले आप अगर चाहें तो Study IQ के 2025 और जी हाँ अब 2026 के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। आपको सिंपली क्या करना है कि इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाइए और यहाँ पे आप देख पाओगे दो लिंक आपको दिख जाएंगे। एक में लिखा है 2025 प्रतिज्ञा बैच। अगर अगले साल ही आपको यूपीएससी एग्जाम का अटेम्प्ट देना है तो बिल्कुल आप 2025 का प्रतिज्ञा बैच कर सकते हैं परचेस इस लिंक पर क्लिक करके। बट लेट्स से आप अभी दूर का सोच रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नहीं मुझे 1.5 साल रुककर एक प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ यूपीएससी का अटेम्प्ट देना है, तो 2026 का बैच पहली बार आपके लिए लॉन्च हो चुका है। जी हाँ, प्रतिज्ञा 2026 बैच। सिंपली जो सेकंड लिंक है इस पे आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपके गोल्स थोड़े लंबे हैं, आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है, क्लिक ऑन दिस लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Study IQ का प्रतिज्ञा बैच। बट ऑब्वियसली ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, never ever pay this price. Simply यहाँ पे आपको कोड डालना है PD10, और प्राइसेस गिरना यहाँ पर शुरू हो जाएंगे और एक डिस्काउंटेड रेट पर। याद रखिएगा, ये 36 महीने की वैलिडिटी के साथ आपको मिलता है लॉन्ग टर्म कोर्स। ये आप कर सकते हैं परचेज। और याद रखिएगा, 3rd September से एक प्राइस Hike देखने को मिलेगा on all Study IQ courses. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.